Welcome to Magnet Brains, मैं हूं तुम्हारी वैदेही मैम और आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं चैप्टर 7 evolution के एनसीईआरटी क्वेश्चंस। कहां पे? इसी चैनल पे जिसका नाम है Magnet Brains, जहां मिलता है आपको फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेके ग्रेड 12 तक, इंग्लिश मीडियम में, हिंदी मीडियम में और बहुत सारी एंट्रेंस एग्जाम के लिए भी। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन जो है एनसीईआरटी के एक्सरसाइज वाले क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन देखो क्या, क्या है बोल रहा है पहला क्वेश्चन। अच्छा वापस क्या पैटर्न हम यूज करते हैं कि कीवर्ड को करेंगे अंडरलाइन, जैसे अंडरलाइन करेंगे 2 मिनट लेंगे, उससे रिलेटेड जो भी कुछ याद आ रहा है सब कुछ सब कुछ बोल देंगे, उसके बाद आगे का पढ़ेंगे, पता चला जो हमने 2 मिनट में रिवाइज किया ना वही पूछा होगा। ठीक, तो चलो देखते हैं पहला क्वेश्चन। अच्छा एक और चीज, पहला क्वेश्चन देखने के पहले इस चैप्टर में बहुत आ, कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जो एकदम ले मैन टाइप के कि रिसर्च वाले टॉपिक करो, पता लगाओ इंटरनेट से, न्यूज़पेपर से पता लगाओ, तो लगा लो, अच्छी बात है, पर उस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे नहीं। ठीक है, तो ये भी बात समझ लो, उस टाइप के भी क्वेश्चंस देखेंगे। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। Explain antibiotic resistant observed in bacteria in light of Darwinism selection theory. अब बोलोगे मैम ये तो हमने कहीं पढ़ा ही नहीं है, ये तो evolution चल रहा है, ये antibiotic resistant observation theory bacteria में कहाँ से आ गई, और उसके बाद आ भी गई। अब उसको उस पर्टिकुलर थ्योरी को एक्सप्लेन करना है डार्विन के कंसेप्ट के अकॉर्डिंग। तो समझो बात को, ये मैं थोड़ा सा तुम्हें थोड़ा बैकग्राउंड क्रिएट कर देती हूँ, फिर उसका आंसर देखेंगे। अगर जब भी तुम्हें सपोज करो, अब सबसे पहले समझते हैं एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट आया कहाँ से। ठीक है, तुम अगर बीमार पड़ते हो, नॉर्मल कफ कोल्ड हो जाता है या नॉर्मल पेट दुख रहा है, फीवर आ रहा है, तो क्या होता है? तो बोलोगे मैम बीमार पड़े हैं, पैथोजन का अटैक हुआ होगा, करेक्ट। तो पैथोजन जो दिख रहे हैं या जो माइक्रोस्कोपिक है, मैम माइक्रोस्कोपिक है, ठीक है, क्या है वो? माइक्रोब है, ठीक है, ठीक है, मतलब माइक्रोब्स के कारण कुछ भी हो सकता है। अपन एक मेजर कैटेगरी ले लेते हैं कि माइक्रोब के कारण तुम बीमार पड़े हो, ठीक। अब बताओ इसको तुम जाते हो डॉक्टर के पास रोते गाते कि फीवर आ रहा है, उतर नहीं रहा है, ये दुख रहा है, वो दुख रहा है, पेट दुख रहा है, उल्टी हो रही है, बाकी सर्दी खांसी है, सांस लेने में दिक्कत, सब बता दे, डाइजेशन नहीं हो रहा है। तो डॉक्टर क्या बोलते हैं? बोलते हैं कुछ नहीं, वायरल है, 4-5 दिन का ये एंटीबायोटिक डोज लिख के दे रहा हूँ, उसको कोर्स को कंप्लीट जरूर कर लेना, मतलब 4 दिन का कोर्स है, खा जरूर लेना पूरा 4 दिन का, उसके बाद ठीक हो जाएगा। ठीक, तुम जाते हो मेडिकल से लेके आते हो सारी चीज़ें, बड़ी खुशी खुशी, चलो ठीक हो जाएंगे। अब तुमने क्या किया, अब तुम जो दवाई खा रहे हो वो क्या है ये बताओ मेरे को। आ, वो है एंटीबायोटिक। तो एंटी मतलब अगेंस्ट, बायोटिक मतलब ऑर्गेनिज्म, मतलब बट ऑब्वियस जो तुम दवाई खा रहे हो वो उस टाइप के केमिकल से बनी है जो एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को या एक जो लिविंग सेल को मारने वाला है। और इस केस में लिविंग सेल कौन रहेगा? ये बैक्टीरिया, क्योंकि उसी के कारण इन्फेक्शन हुआ था। याद करो मैंने बोला पैथोजन के कारण हुआ, माइक्रोब के कारण हुआ। तो एक ऐसा केमिकल जो एंटी है, मतलब अगेंस्ट है बायोटिक्स के, ऑर्गेनिज्म के, जो उनको किल करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, उसको हम एंटीबायोटिक बोलते हैं। जैसे तुम्हारे पैरासीटामोल हो गए, क्रोसिन हो गई, ये सारे एंटीबायोटिक है, कॉम्बिनेशन है उनमें अलग अलग। तुमने खा ली, खा के तुमने दो दिन दवाई खाई, सुबह शाम जैसा भी डोज दिया था तुम्हें बढ़िया लगा, ठीक है। अब तुमने क्या किया, अब डॉक्टर ने क्या बोला था, ठीक हो जाओगे दो दिन में, पर कोर्स पूरे पांच दिन का कर लेना, ये डॉक्टर ने बोला था, तुमने सुना नहीं, आदत, आदत से मजबूर, ठीक है। तुमने दो दिन खाया, बढ़िया लग रहा है, चलो जाने दो, चल लेते अपने काम पे, मूव करते हैं, फिर पढ़ाई करने लगते हैं, खेलने चले जाते हैं, ठीक है। डॉक्टर ने क्या बोला था जल्दी बताओ कि कोर्स पूरा याद से कर लेना, नहीं सुना। अब बोलोगे मैम ये सब क्यों बता रहे हो, क्योंकि ये कहानी उसी से जुड़ी हुई है। तो देखो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस, अब पहले एंटीबायोटिक का तो समझ में आ गया कि मैम इसका यूज करते हैं बैक्टीरिया को मारने के लिए। अब रेजिस्टेंस कहां से आ गया, मतलब बैक्टीरिया के अंदर एंटीबायोटिक्स के अगेंस्ट रेजिस्टिविटी आ कहां से गई, ये पता है कहां से आई, वहीं से आई है जहां से तुम लोगों ने वो कोर्स को आधा छोड़ दिया, जहां पे तुमने पूरा कोर्स नहीं लिया। अब हुआ क्या तुम्हारी बॉडी में, समझो हुआ क्या, तुमने दवाई खाई, दवाई खाने के बाद तुमको अच्छा लगा कि हाँ ठीक है दो दिन में तो ठीक हो गए, पांच दिन की दवाई खाने की क्या जरूरत थी। तो हुआ ये कि तुम्हारी बॉडी में जो बैक्टीरिया था या जो माइक्रोब था या पैथोजन था जिसके कारण इन्फेक्शन हुआ था, जिसको, जिसने तुमको बीमार बनाया था, तो वो वीक हो गया, मरा नहीं है अभी भी, वीक हो गया है, बहुत वीक हो गया है, इतना वीक हो गया कि अब तुम्हारे अंदर से, मतलब तुम ठीक हो गए, तुम्हारे सिम्टम्स सारे गायब हो गए, ठीक है, मतलब तुमको लग रहा है कि मैं ठीक हो गया, हो गया हूं, पर वो जो बैक्टीरिया है, सपोज करो वो माइक्रो बैक्टीरिया था, वो बैक्टीरिया अभी भी तुम्हारी बॉडी से बाहर निकला नहीं है, वीक हो गया है, अभी भी वो बॉडी में बना ही हुआ है। अब वो क्या करेगा, रिप्रोड्यूस करेगा, रिप्रोड्यूस करते समय म्यूटेशंस होगा, क्योंकि ये दवाइयां का असर भी है, वो भी मरेगा। अब सिंस तुमने पूरा दिन का कोर्स किया नहीं तो तुम्हारी बॉडी के अंदर वो पूरे माइक्रोब मर नहीं पाए, मर नहीं पाए इसलिए अधमरे हैं, इतने अधमरे कि अब तुमको बीमार नहीं कर सकते, ना ही किसी और को जाके अभी स्टेज में बीमार कर सकते हैं। पर अब उनमें धीरे धीरे क्या डेवलप होना स्टार्ट हो जाएगी, रेजिस्टिविटी डेवलप होना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक। अब तुमने खा लिया, तुम ठीक हो, अब वो निकल गए तुम्हारी बॉडी से बाहर, अब उनमें म्यूटेशन आ गया, ठीक है, उन म्यूटेशन आ गया और उनमें वो जीन आ गया उस पर्टिकुलर दवाई से लड़ने का। तो अब जो अगला इंसान बीमार होगा या अगले, अगले सीजन में वो जब वही सेम वायरल फीवर सब कुछ आएगा तुम्हारे ऊपर, तुम्हारे ऊपर मान लो या किसी और के ऊपर, तो अब जब वो इंसान बीमार पड़ा, वापस डॉक्टर के पास पहुंचा कि ये ऐसा ऐसा हो रहा है, दवाई दे दो, एंटीबायोटिक्स दे दो। अब वो डॉक्टर सेम एंटीबायोटिक दिया, पर देखा कि दवा, दवा जो बुखार है वो कम ही नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि जो तुमने पहले, मतलब तुम नहीं, मतलब इन जनरल बता रही हूँ, इन जनरल सब लोग यही करते हैं ना, तो जो अ, दवाई पूरा कोर्स नहीं किया था उस, वो भी एक कारण है कि उस वजह से बैक्टीरिया के अंदर बैक्टीरिया मर सा गया था, पर रेजिस्टिविटी आ गई, अब वो लौट के आया है वापस, अब उसके अंदर उन दवाइयों का असर नहीं होगा, इसलिए अब क्या आएगा, अब नई सॉर्ट ऑफ एंटीबायोटिक्स को डिजाइन किया जाएगा जो उसको मार सके। हुआ क्लियर? ये तो हुआ एक रीजन, मतलब अगर इस स्टोरी को एक्सप्लेन करना है तो। पर पूछा किस कंसेप्ट से है? पूछा है डार्विन सिलेक्शन ऑफ थ्योरी के अकॉर्डिंग बताओ। तो अब एज्यूम करो कि बहुत सारे बैक्टीरिया थे, ठीक है, हमारे पास कॉलोनीज थी बैक्टीरिया की, उसमें से एक बैक्टीरिया के अंदर नेचुरली ही वेरिएशन था म्यूटेशन के कारण, ठीक है, रैंडम था।
अब वो म्यूटेशन था कि उसके ऊपर एक दवाई का, एंटीबायोटिक का असर नहीं होगा। अब तब तक ये समझ में नहीं आया जब तक उस कॉलोनी के ऊपर वो दवाई नहीं डाली गई, ठीक है। जैसे ही वो कॉलोनी उस दवाई के टच में आई या प्रेजेंस में आ गई तो क्या हुआ कि बहुत सारे मेजॉरिटी बैक्टीरिया मरने लगे, बस वही बैक्टीरिया जिंदा रह गया जिसके पास इनबिल्ट वेरिएशन था या म्यूटेशन था इस दवाई के अगेंस्ट लड़ने का। अभी तक पता नहीं था, पर क्या होने लगा, कंडीशंस बनने लगी, कंडीशंस मेंटेन होने लगी। अब क्या होगा, अब सिंस बाकी बैक्टीरिया मर गए, यही बैक्टीरिया जिंदा रहा, अब यही खुद को मल्टीप्लाई करते जाएगा, प्रोजेनी बढ़ाते जाएगा। रिजल्ट ये होगा कि जब इस बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होगा किसी पे जिसके अगेंस्ट ये रेजिस्टिविटी है, मतलब जिस भी दवाई के अगेंस्ट, जिस भी एंटीबायोटिक के अगेंस्ट इस बैक्टीरिया के पास रेजिस्टिविटी है, अब कितनी भी तो तुम दवा खा लो कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि इनबिल्ट उसके पास पावर है उस दवाई के अगेंस्ट लड़ने की। तो फिर क्या करना पड़ता है, हम कुछ नहीं करते, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर क्या बोलते हैं, दवाई चेंज। तो वह दवाई चेंज क्यों हुआ, क्योंकि उनको समझ में आ गया कि जो जिसके कारण तुमको इन्फेक्शन हुआ है उस बैक्टीरिया या उस वायरस के अंदर क्या है, उस पर्टिकुलर दवाई से लड़ने की रेजिस्टिविटी है। तो अब दूसरा कॉम्बिनेशन देते हैं, हुआ क्लियर। तो अब मैंने ये भी बताया कि ओरिजिनली ये रेजिस्टिविटी आ कहाँ से जाती है, क्योंकि हम एक रीज़न वो भी है कि हम, हम आधा अधूरा कोर्स करते हैं, है ना, जो सात दिन का लिखा है डॉक्टर ने, सात दिन दवाई खा लेना, हम दो या तीन दिन में उसको खत्म करके बोलते हैं अब जरूरत नहीं दवाई खाने की, ऐसा बोल के हटा देते हैं। और दूसरा, इन नेचुरली ही म्यूटेशंस आ गए, ठीक। तो अब इसी को वापस किसके पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सप्लेन करना है, डार्विन के सिलेक्शन थ्योरी के अकॉर्डिंग। तो चलो देखते हैं answer. Darwin selection theory states that individual with favourable variation. अब देखो इस बैक्टीरिया में वापस कैसा वेरिएशन था, था वेरिएशन, म्यूटेशन हुआ था, पर उसको पता नहीं था। कब पता चला, जब दवाइयों का उससे क्या हुआ, आमना सामना हुआ, तब उसको पता चला अरे बाकी बैक्टीरिया तो मर रहे, पर ये जो म्यूटेशन आया है, वेरिएशन आया है मेरे अंदर, जिसके जो मेरे को स्ट्रेंथ दे रहा है इस पर्टिकुलर दवाई से लड़ने की, तो ये कैसा बन गया, फेवरेबल वेरिएशन बन गया। रिजल्ट ये होगा बाकी सब मर जाएंगे, सिर्फ यही वाला बैक्टीरिया और ग्रो करेगा, ठीक। आप better adapted than individual with less favourable variation. अब यहाँ पे जो म्यूटेशन बोल रही हूँ या वेरिएशन बोल रही हूँ या जो एंटीबायोटिक से रेजिस्टेंट पावर है, ये क्या है, एक टाइप का वेरिएशन ही है तो है, क्योंकि at the end of the day जितने भी ये माइक्रोब्स है वो कहीं ना कहीं तो डिपेंड करते हैं, वो आएंगे हमारे अंदर रहने के लिए, पैरासाइट जैसे रहेंगे, क्योंकि बोलेंगे यहाँ सब कुछ इजीली मिल रहा है, माहौल भी मिल रहा है, खाना भी मिल रहा है, तो बस बढ़िया यहाँ रहो, ग्रो करते रहो, इस इंसान को बीमार करते रहो, पर उससे हमको प्रॉब्लम हो रही है। इनको हटाने के लिए हमने क्या लिया, एंटीबायोटिक खाना शुरू किया, पैरासीटामोल खाई, क्रोसिन खाई, अलग अलग चीजें, सब स्ट्रेप्टोमाइसिन खा ली, सब खा लिया, ठीक है। अब जो बैक्टीरिया आया था उनमें से सपोज करो सौ बैक्टीरिया एंटर किए थे, उनमें से एक के पास, ठीक है, 90 के पास, 99 के पास कोई रेजिस्टिविटी पावर नहीं थी, एक बैक्टीरिया के पास थी रेजिस्टिविटी पावर उस स्ट्रेप्टोमाइसिन से लड़ने की, या टेट्रासाइक्लिन, ये सारे एंटीबायोटिक के नेम्स हैं, ठीक है, टेट्रासाइक्लिन हो गया, एम्पिसिलिन हो गया, कैनामाइसिन हो गया, ये सारे तुमको कहीं ना कहीं कॉम्बिनेशन में जो भी तो अपन मार्केट से दवाई नहीं लेके आते, उसका क्या करना, जैसे तुम पैरासीटामोल लेके आ रहे हो या क्रोसिन लेके आ रहे हो, तो गूगल पे देखना तो क्रोसिन के अंदर तुमको यही सारे एंटीबायोटिक का मिक्सचर मिलेगा, ठीक है। अब जो तुमने वापस वही आ जाती हूँ कि तुम बीमार हुए तो सपोज करो सौ बैक्टीरिया आए थे, उसमें से एक बैक्टीरिया के पास क्या था, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन पहले से था, ठीक है, म्यूटेशंस के कारण। अब बाकी 99 तो मर गए, तो तुम्हें उस टाइम जब तुमने दवाई ली तो दो दिन के बाद तो लगा बढ़िया, एकदम बॉडी को एकदम बढ़िया लगा कि हाँ सब ठीक हो गया, सब ठीक हो गया। अब प्रॉब्लम कब हुई, जब दो दिन तक ठीक लगा, दो दिन में बुखार भी उतर गया, जो जो इन्फेक्शन था सब उतर गया, दो दिन में बढ़िया लगा, फिर वापस वही बुखार आ गया, वापस सारे सिम्टम्स आने लगे। इसका मतलब क्या था कि कोई तो एक बैक्टीरिया बच गया था जिसके अंदर एंटीबायोटिक की रेजिस्टेंट पावर थी और अब वो ग्रो हो गया है बल्क में, तो वापस सारे सिम्टम्स शुरू हो सकता है कुछ नए सिम्टम भी शुरू हो गए। फिर हम जाते हैं ना डॉक्टर के पास, आ, बुखार आया था, क्रोसिन खाई थी, बुखार उतर गया दो तीन दिन में, पर वापस आ गया दो तीन दिन में, तो फिर डॉक्टर क्या बोलेगा, अब क्रोसिन नहीं दूंगा, अब कुछ और कॉम्बिनेशन लगा। वो इसलिए वो पूछते भी है कौन सी दवाई खाई थी, मतलब वो एनालिसिस कर लेते हैं कि एक्चुअल में कौन सा केमिकल या कौन सी एंटीबायोटिक तुमने कंज्यूम की थी, फिर वो वापस वही कॉम्बिनेशन लगा के नहीं देंगे, कोई दूसरा कॉम्बिनेशन देंगे, ठीक। तो यही वो बोल रहे हैं कि बताओ डार्विनिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से तो वेरिएशन तो था, पहले से ही वेरिएशन था, पर हुआ क्या कि जब फेवरेबल कंडीशन बनी उसने उस वेरिएशन को एक्सप्रेस किया, ठीक। तो देखते हैं जरा, और वही जो वेरिएशन है वो क्या कर रहा है, बेटर अडेप्ट करवा पा रहा है उस इंडिविजुअल को, ठीक। It means that nature select the individual with useful variation as these individual are better evolved to survive in the existing environment. अब देखो ये जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट वेरिएशन है, अब बोलोगे मैम बेटर कैसे? अरे बैक्टीरिया के पॉइंट ऑफ व्यू से तो बेटर है ना, वो जिंदा रह रहा है, कोई भी दवाई डाल रहा हो कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा, वो फिर भी जिंदा रह रहा है। हाँ, हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से एंटी बैक्टीरिया का रेजिस्टिविटी हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बेकार है, क्योंकि कितना भी इलाज कर लो वो ठीक ही नहीं होगा, क्योंकि उसके पास क्या है, इनबिल्ट रेजिस्टिविटी पावर है। हुआ क्लियर? चलो आगे देखते हैं। An example of such selection is antibiotic resistant in bacteria. When bacterial population was grown on an agar plate. अब इन्होंने ये सारा किस पे किया, अगार प्लेट पे किया। मैंने तो पूरा लाइव इंसान का एग्जाम्पल लगा के दिखा दिया कि एक्चुअली होता कैसे है, ठीक है। और यही रीजन है, दो मिनट रुक जाना, यहाँ बैक्टीरिया के बारे में डिस्कशन है, पर यही रीजन है कि हर बार हम कोई ना कोई है जो इनकम्प्लीट अधूरा कोर्स करता है, फिर वापस हर बार वो वही बैक्टीरिया या वायरस हो गया, अगली बार जब वापस आएगा सीजन में तो सबकी रेजिस्टिविटी गेन करके आएगा और फिर तुम पे अटैक करेगा, फिर वही तुम दवाइयां खाओगे कुछ नहीं होगा। फिर और या तो तुमको डोसेज बढ़ाना पड़ेगा, मतलब ज़्यादा एमजी की दवाई खानी पड़ेगी, पहले तुम खा रहे थे सपोज करो पाँच एमजी, ठीक है, फिर वो हो जाएगी धीरे धीरे दस एमजी की दवाई, और धीरे धीरे बढ़ती चली जाएगी, पता भी नहीं चलेगा। और ज़्यादा दवाई खाना भी बेकार होता है, ठीक है। पर इसलिए एक ही बार दवाई खाओ पर कंप्लीट कोर्स कर लो, ऐसा भी नहीं कि बस करे जा रहे हो, है ना, आधे दो मिनट दो दिन अच्छा लगा रोक दिया, ये मत करना। तो अब इस, यही ये किसको देता है, क्योंकि ये किसको फेवर कर रहा है, इस टाइप का बिहेवियर किसको फेवर कर रहा है, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट डेवलप करा रहा है बैक्टीरिया में या माइक्रोब में, ठीक। तो उसी का उन्होंने एग्जाम्पल दिया है कि जब बैक्टीरिया पॉपुलेशन को ग्रो किस पे किया गया था, अगार प्लेट पे, ठीक है। अगार अगर याद होगा, अगरोज जेल जो अगार से एक्सट्रैक्टेड है, एक जेल जैसा स्ट्रक्चर होता है, हम as a nutrient medium use करते हैं जब भी हम माइक्रोबायोलॉजी की स्टडी करना रहता है। तो हमको बैक्टीरिया अब कहाँ उगाओगे, इंसान थोड़ी ना लोगे, तो कहीं उ-, उ-, उसको ग्रो करोगे, डेवलप करोगे, तो पेट्री डिश होती है, स्कूल में देखा होगा पेट्री प्लेट होती है, बस उसी पे अगार मीडियम का जेल रहता है, उसको उसके ऊपर उसमें न्यूट्रिएंट्स ऐड करके जो जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स है उन ऐड करके उस बैक्टीरिया की कॉलोनी को उगाया जाता है, ठीक। Containing antibiotic penicillin, the colonies that were sensitive to penicillin died. अब उन्होंने क्या किया, एक अगार प्लेट ली, उस पे उस पर्टिकुलर बैक्टीरिया को उगा दिया, ठीक है, उगा दिया, बहुत सारा उगा दिया। अब, अब इसमें से सपोज करो ये वाला जो ऐसा मैं शेड बना रही हूँ, इनके पास इनबिल्ट पावर थी पेनिसिलिन के अगेंस्ट रेजिस्टिविटी की। अब जल्दी बताओ, ये एक्चुअली ये सेम एक्सपेरिमेंट हुआ भी है, कैसे, अगर याद करो, सबसे पहला एंटीबायोटिक कौन सा डिस्कवर हुआ था, पेनिसिलिन। किससे निकाला गया था, मतलब पेनिसिलियम था, ठीक है, और किससे एक्सट्रैक्ट किया गया था, पेनिसिलिन नोटेटम से, पेनिसिलियम नोटेटम से। किसने किया था, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। ये सब पढ़ोगे तुम चैप्टर 8 में, ठीक है, पर ऐसे ही अभी इन जनरल बता रही हूँ क्योंकि पेनिसिलिन के बारे में मेंशन है तो याद कर लेना है। अच्छा, इसी को वंडर ड्रग भी बोलते हैं, जो वर्ल्ड वॉर 2 में बहुत ज्यादा यूज किया गया था, ठीक। अच्छा, उसके बाद आ जाओ वापस ये, तो ये ऑब्टेन किया गया था एक फंजाई से, जो क्या करता था, एक माइक्रोब्स को मतलब बैक्टीरिया को किल करने का काम करता था। इसलिए एंटीबायोटिक, एंटी मतलब अगेंस्ट, बायोटिक मतलब लाइफ, अगेंस्ट लाइफ, हमारे नहीं, ऑर्गेनिज्म के अगेंस्ट, ठीक है। तो ये हमारे फेवर में चल रहा है, मतलब ऐसा केमिकल जो ऑब्टेन किया है एक ऑर्गेनिज्म से, जो मार रहा है दूसरे ऑर्गेनिज्म को, उसको हम क्या बोलेंगे, एंटीबायोटिक। तो क्या हुआ, इस चीज की स्टडी कैसे की गई, पेट्री प्लेट लिया जिसमें अगार जेल लिया, जिसमें क्या उगाया, बहुत सारे बैक्टीरिया को उगाया। अब इन बिल्ड कुछ बैक्टीरिया में उस एंटीबायोटिक या पेनिसिलिन से लड़ने की रेजिस्टिविटी पावर पहले से थी, ठीक। अब क्या हुआ कि अब इसमें क्या डाल दिया बताओ, पेनिसिलिन डाल दिया। अब होगा क्या कि जिनके पास रेजिस्टिविटी पावर थी वो जिंदा रहेंगे, बाकी सारे मर जाएंगे। तो देखो उन्होंने वही लिखा है कि bacterial population was grown on agar plate containing antibiotic penicillin, मतलब ऑलरेडी उसमें पेनिसिलिन था, उस मीडियम में मिला हुआ था, तो बट ऑब्वियस वही ग्रो हो पाएंगे जिनके अगेंस्ट क्या है, रेजिस्टिविटी है। The colonies that were sensitive to penicillin died, मर जाएंगी वो colonies, whereas one or few bacterial colony that were resistant to penicillin survived. तो यही था कि पहले से वेरिएशन था, पहले से म्यूटेशन था, पहले से वो जीन प्रेजेंट था, क्योंकि ऑलरेडी तुम चैप्टर 6 पढ़ चुके हो इसलिए मैं ये सारे टर्म्स बोल रही हूँ कि पहले से वो जीन प्रेजेंट था, बस कंडीशन आ गए। कंडीशन कब आए, जब पेनिसिलिन वाली ही प्लेट में उगाया गया, तो कंडीशन जैसे आए तो जो चीज फेवर में थी वो एक्सप्रेस हो गई कि हाँ हम तो जिंदा रह जाएंगे क्योंकि हमारे अंदर क्या है, रेजिस्टिविटी पावर है।
हुआ क्लियर इतना? चलो आगे देखते हैं। This is because these bacteria have undergone chance mutation. वही मैं इतने देर से नहीं बोल रही, म्यूटेशन हुआ, म्यूटेशन हुआ जिसके कारण वेरिएशन हुआ, और वेरिएशन कैसा हुआ, फेवरेबल वेरिएशन हुआ जिसके कारण एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन आ गया। देखो, which resulted in the evolution of gene that made them resistant to penicillin drug. Hence, the resistant bacteria multiplied quickly as compared to the non-resistant या sensitive bacteria, thereby increasing their number. Hence, the advantage of an individual over other helps in the struggle of existence. हुआ इतना क्लियर? तो ये अपन को बताना है कि वेरिएशन होता है, वेरिएशन पर फेवरेबल कंडीशन में जब कंडीशन क्रिएट होती है तब वो जो वेरिएशन आया है अगर बेनिफिशियल रहा तो खुद को एक्सप्रेस करेगा और वो एट द एंड जो बेनिफिशियल किस फॉर्म में रहेगा उस ऑर्गेनिज्म को सर्वाइव कराने में हेल्प करेगा। ठीक, चलो आगे देखते हैं अगला question. Find out from newspaper and popular science article any new fossil discovered और कंट्रोवर्सी अबाउट evolution. तो ये कैसा हुआ, ये करंट अफेयर्स वाला क्वेश्चन हुआ है ना, जो जो तुमको अब तुम गूगल भी कर सकते हो। अब इस टाइप के क्वेश्चन वापस बता दो एग्जाम में नहीं आएँगे, पर अपनी जनरल नॉलेज को अपडेट करने में कोई बुराई नहीं, तो अपन को याद रखना है। अब बहुत सारे इसके अलग अलग आंसर्स मिलेंगे, रैंडमली तुम गूगल कर लो, ठीक है। अब इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि जैसे सीयूईटी का पेपर हो गया, तो अगर याद होगा सीयूईटी के पेपर में एक सेक्शन आता है जिसको हम जनरल अवेयरनेस बोलते हैं, जीए, जीए का पेपर रहता है। तो और नॉर्मल में बाकी कोई भी बड़ी अच्छी एंट्रेंस एग्जाम में भी जनरल अवेयरनेस का एक सेक्शन होता है, तो उसमें पता होना चाहिए। तो ये कैसा क्वेश्चन हुआ, जो Biology का भी क्वेश्चन है साथ में जनरल अवेयरनेस का भी क्वेश्चन है, तो ये तुम अपने अपने अकॉर्डिंग सॉल्व कर सकते हो। इन जनरल एग्जाम्पल देख लेते हैं। For okay, fossil of dinosaur have revealed that evolution of reptiles in Jurassic period. अब वही बोल रहे कि पता लगा के बताओ कौन से फॉसिल मिले, क्या किसके बारे में वो इंफॉर्मेशन दे रहे, रिसेंट कौन सा फॉसिल मिला है। जैसे अगर इंडिया की बात करें तो रिसेंट फॉसिल हमें जबलपुर के पास एक डिस्ट्रिक्ट है वहां पे मिला था, है ना, डायनासोर के एग मिले थे, तो वो बता सकते हैं कि यहाँ भी डायनासोर कभी रहा करते थे, तो ये प्रूफ देता है ना। ऐसे तुम गूगल कर लेना अलग अलग, नहीं तो ये तो है ही आंसर। अब देखो, as a result of this evolution of other animals such as birds and mammals has also been discovered, जैसे आर्कियोप्टेरिस मिली थी। However, two unusual fossil recently unearthed in China have ignited a controversy over the evolution of bird. Conf, uh, okay, Confuciusornis is one such genus of primitive bird that were crow-sized and lived during the Cretaceous period in China. तो अब ये अलग-अलग evolution, अलग-अलग फॉसिल मिले, तो ये इन जनरल क्वेश्चन है, वापस बता दो इस टाइप का क्वेश्चन आएगा नहीं कि आर्टिकल्स में क्या मिला, पर कहाँ आएगा, सीयूईटी वाले एग्जाम में होगा। अगर पिछले 10 साल में या पिछले 5 साल में कोई नया फॉसिल मिला होगा कहीं भी दुनिया भर में, है ना, तो वो पूछा जा सकता है, बोर्ड में नहीं, सीयूईटी के जनरल अवेयरनेस वाले सेक्शन में। ठीक, मूव करें आगे। अब देखते देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 3 क्या बोल रहा है। Attempt giving a clear definition of a term species. तो स्पीशीज की डेफिनेशन बहुत बार आती है, 11th में भी आई होगी जब पहला चैप्टर पढ़ा हुआ, पहली बार तो स्पीशीज वहीं पढ़ा था, उसके बाद वापस आ गया evolution में। तो जल्दी बताओ स्पीशीज मतलब क्या? ऐसा ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म जो मॉर्फोलॉजिकली, एनाटॉमिकली सिमिलर है, जेनेटिकली, जेनेटिकली मतलब ऑलमोस्ट, क्योंकि हम, मैं बता चुकी हम दोनों, मैं अफ्रीका में बैठा हुआ एक स्टूडेंट, आयरलैंड में बैठा एक स्टूडेंट, ऑस्ट्रेलिया में बैठा हुआ एक स्टूडेंट, सब लोग कितने सेम है, 99.9% सेम है। वो पॉइंट वन का डिफरेंस है जिसके कारण सब अलग-अलग दिख रहे हैं, अलग-अलग, अ, बोलते हैं ना रेसेस को बिलोंग कर रहे हैं, हर चीज़ अलग से उस पॉइंट वन के कारण है, ठीक। अब आ जाते हैं वापस, तो स्पीशीज क्या है, ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म है जो मॉर्फोलॉजिकली एनाटॉमिकली क्या है, सिमिलर है, और साथ में जब वो इंटरब्रीड करते हैं तो कैसे ऑफस्प्रिंग को पैदा करते हैं जो फर्टाइल रहेंगे, मतलब उनमें भी पावर है अपने अगली जनरेशन को आगे बढ़ाने की, इसीलिए हम उनको क्या बोल सकते हैं कि वो एक स्पीशीज है, ठीक। तो चलो देख लेते हैं उसका definition. Species can be defined as a group of organism which have capability to interbreed. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या है कैपेबिलिटी इंटरब्रीड करने की, in order to produce fertile offspring, मतलब ऑफस्प्रिंग जो पैदा हो वो भी कैसे रहे, फर्टाइल रहे, मतलब वो भी अगली जनरेशन को पैदा कर सके। तो उस पर्टिकुलर ग्रुप को हम क्या बोलेंगे, स्पीशीज बोलेंगे। हुआ क्लियर? चलो मूव करते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन क्या बोल रहा है। Try to trace the various component of human evolution. देखो मैंने बताया था कि ह्यूमन evolution पे सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेते हैं, कुछ कुछ फीचर्स पे क्वेश्चंस पूछ लेते हैं। उन्होंने वही दिया है कि कौन कौन से हिंट का यूज करके तुम्हें ट्रेस करना है। ब्रेन साइज मतलब वही cranial capacity and function, skeletal structure जैसे मैंने बताया कि इरेक्ट हुआ या चारों पैरों पे चल रहा है तो वो सब कुछ आएगा स्केलेटल स्ट्रक्चर। डाइटरी प्रेफरेंस कहीं कहीं लिखा हुआ है, हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा कि सिर्फ मीट खाते थे, है ना, या सिर्फ फ्रूट्स खाते थे, हंटिंग जरूर करते थे पर फ्रूट्स खाते थे। तो उसके अकॉर्डिंग अपन को क्या करना है, पूरा का पूरा ह्यूमन evolution को ट्रेस करना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। The various component of human evolution are as follows. Brain capacity, posture, क्योंकि स्केलेटल मतलब क्या, posture, food oblique dietary preference and other important features. तो इसी के ऊपर उन्होंने डिवाइड किया हुआ है। तो सबसे पहले कहानी वहीं से शुरू होगी, किससे, ड्रायंडोपिथेकस अफ्रीकन। अब पूरा स्पीशीज का भी नाम लिख लो, बुक में नहीं मेंशन है, लिख लो जरा, बुक में सिर्फ ड्रायंडोपिथेकस मेंशन है, अफ्रीकन। ब्रेन कैपेसिटी के बारे में कोई डिस्कस नहीं है इसलिए डैश, ठीक है। कैसे चलते थे, अब क्या पढ़ा था ड्रायंडोपिथेकस में कि मोर लाइक एप या फिर चिंपैंजी या गोरिल्ला, और ज-, अ, इसका भी मैंने एक डिस्टिंग्विश फीचर बताया था कि, अ, एप बोल लो या गोरिल्ला बोल लो या फिर चिंपैंजी बोलो, फोर लिम्ब तो होते हैं पर वो भी वॉकिंग के लिए काम करते हैं, मतलब पूरा चारों पैरों पे या चारों लिम्स पे चलते हैं। तो वही लिखा है नकल वॉकर, नकल मतलब ये ऐसे यूँ करेंगे और इसको मोड़ मोड़ के चलेंगे, ठीक है। Knuckle walker walk similar to gorillas and chimpanzees, क्योंकि बोलते ही हैं हम कि गोरिल्ला मोर लाइक बंदर था, है ना, गोरिल्ला चिंपैंजी जैसे थे, तो similar to gorilla and chimpanzee were more like ape. अब देखो फूड, बट ऑब्वियस क्या खाएँगे, जो वो खाते थे वही ये खाएँगे।
तो सॉफ्ट फ्रूट्स एंड लीफ। अब कैनाइंस लार्ज, अब ये, ये बहुत अच्छा टेबल है, स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना, मैं साइड हो जाऊंगी, पहले एक्सप्लेन कर देती हूँ फिर साइड हो जाऊंगी। कैनाइंस लार्ज, अब याद करो जो एक पिक्चर हमने देखा था जब मैं एक्सप्लेन कर रही थी ह्यूमन evolution, तो वहाँ जॉ बोन भी कैसी थी, बड़ी थी, और साथ, साथ में जो कैनाइंस है वो भी बड़े बड़े थे, ठीक है। तो वही उसने, उन्होंने लिखा है canines large, ला arms and legs are of equal size. याद करो मैंने बताया था जैसे जैसे evolution होता जाएगा हमारे फोर लिम्स का जो रेशो है टू हाइंड लिम्स कम रहेगा, मतलब फोर लिम्स छोटे हैं और हाइंड लिम्स बड़े हैं, मतलब पैर की लेंथ ज्यादा है और हाथों की लेंथ कम है। देखो थाइस तक ही आते हैं, पर जो और पहले जाओगे इन जगह जाओगे तो जो फोर लिम्स का या तो सेम रहेगा साइज, घुटने तक आते हैं। मैंने बताया था ना कि लेंथ तुम मेजर करके देख लो, जितना हाथ का लेंथ है और पैर का लेंथ, हमेशा पैर का लेंथ ही ज्यादा आएगा, हाथ का लेंथ ज्यादा नहीं आएगा। पर वही किसमें, ड्राइंडोपिथेकस में हैंड मतलब fore limb to hind limb का रेशियो क्या रहेगा, सेम रहेगा, बट ऑब्वियस सेम रहेगा क्योंकि उनको वो चारों, चारों हाथों का मतलब चारों लिम्स का यूज करके चलना है, तो अगर एक छोटा हो जाएगा एक बड़ा हो जाएगा तो चलने में दिक्कत नहीं आएगी। चलो आगे देखो रामापिथेकस, ठीक है, तो ब्रेन कैपेसिटी के बारे में इसमें भी मेंशन नहीं, इसलिए डैश लिखा है या पता नहीं है। उसके बाद अब रामापिथेकस में हम क्या बोलते हैं कि थोड़ा बहुत इंसान जैसा था, है ना, मतलब थोड़ा बहुत सीधा हो गया था, इसलिए वहां पे लिखा है semi erect, more man like. क्या खाते थे अभी भी वही, क्योंकि अभी भी पूरी तरीके से हंटिंग पोचिंग आई तो है नहीं। Seeds and nuts. Canine were small while molars were large. अब इनसे तो छोटे हो गए कैनाइंस, पर मोलार्स लार्ज थे। उसके बाद आते हैं ऑस्ट्रेलियोपिथेकस अफ्रीकन्स, क्योंकि सारे कहाँ से मिले थे ऑस्ट्रेलियोपिथेकस के भी एविडेंस, इथोपिया, तंजानिया, तो वह कहाँ से उनका स्पीशीज का नाम क्या हुआ, अफ्रीकन्स। अब यहाँ से बात की गई है ब्रेन कैपेसिटी या क्रेनियल कैपेसिटी के बारे में, तो मेंशन्ड है 450 सीसी, है ना, सेंटीमीटर क्यूब क्रेनियल कैपेसिटी। फिर फुल इरेक्ट पोस्चर, हाइट भी दी है 1.5 मीटर। हर्बीवोरस, अभी भी हर्बीवोर ही थे। उसके बाद हंटेड विद स्टोन वेपन्स, देखो हंटिंग करते थे स्टोन से, मतलब स्टोन एज आ गई थी, पर खाते क्या थे, अभी भी फ्रूट्स ही खाते थे, इसलिए यहाँ पे herbivorous ate fruits. Lived in at trees, canines and incisors were small. अब बट ऑब्वियस अब धीरे धीरे उसका साइज रिड्यूस होने लगेगा। हुआ क्लियर? तो मैं साइड हो जाती हूँ, जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ओके, स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलो अब स्टार्ट करते हैं आगे, क्योंकि पूरा एंड तक ह्यूमन evolution मतलब पूरा होमो सेपियन सेपियंस तक कहानी लेके आनी है, ठीक है। तो देखो जरा फोर्थ नंबर पे क्या है, होमो हैबिलिस। तो वापस इसकी क्रेनियल कैपेसिटी कितनी है, 735 सीसी या फिर सेंटीमीटर क्यूब। फुल्ली इरेक्ट, एकदम इरेक्ट हो चुके थे, ठीक है। उसके बाद हाइट थी 1.5 मीटर। कार्निवोर, अब होमो हैबिलिस कौन हो चुके थे, कार्निवोर हो चुके थे। क्यों? इसके पहले वाले स्टेज में पता चल गया था कि पत्थर को एज अ वेपन यूज किया जा सकता है, पर कैसे करना है, हंटिंग पोर्चिंग, ये कहां से पता चला, होमो हैबिलिस से।
तो बट ऑब्वियस इसलिए उन्होंने हंटिंग पोचिंग, अब पहले स्टोन्स का यूज कर लिया, पर अब यूज किस वे में करना है, कैसे किसी एनिमल को हंट करना है, तो वो क्या बन गए, कार्निवोर बन गए। Canines were small, they were first tool makers. तो यूज पहली बार स्टोन का यूज किसने किया, ऑस्ट्रेलियोपिथेकस ने। पर टूल्स किसने बनाए उसका यूज करके, तुम्हारे होमो हैबिलिस ने, ठीक है। आते हैं अगले वाला होमो इरेक्टस, जिसको इरेक्ट मैन भी बोलते हैं, एकदम स्ट्रेट, एकदम स्ट्रेट खड़ा होके बाइपेडलिज्म जो शो कर रहा है, है ना। देखो जरा, तो क्रेनियल कैपेसिटी अब ये है 800, 800 टू 1100, 1100 सीसी, ठीक है ना। तो बोलो कि हम इतनी ज्यादा क्रेनियल कैपेसिटी कैसे, नहीं, डैश है बीच में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फुल्ली इरेक्ट पोस्चर, हाइट थी 1.518 मीटर, ओमनीवोर, ओमनीवोर मतलब अब वो दोनों खाने लगे, फ्रूट्स भी और मतलब, अ, हर्बीवोर भी है, साथ में कार्निवोर भी है, दोनों का mixture. They use stone and bone tools for hunting games, ठीक है, मतलब हंट, हंट यहाँ भी क्या होगा तभी कार्निवोर है, पर हंटिंग गेम्स मतलब अब बहुत बड़े लेवल पे यूज होने लगा, तो कहाँ पे, होमो इरेक्टस। अगला आता है निएंडरथल मैन जिसको बोलते हैं, या होमो निएंडरथलिस। कितनी क्रेनियल कैपेसिटी जिसका हम पढ़ चुके हैं, कितनी, 1400। अब देखो, अब बोलोगे मैम बुक में तो 1400 लिखा है, यहाँ पे तो आप बड़ी सी रेंज दे रहे हो, तो वापस हम अब देखो ऑप्शन दो तीन तरीके से आ सकते हैं। अगर 1400 दिया है, सिर्फ अकेला 1400 दिया है तो उस पर टिक करके आओगे, ठीक है। पर अगर ऑब्जेक्टिव में 1400 की जगह पे 1300 टू 1600 दिया है तो ये मत बोल देना कि क्वेश्चन गड़बड़ है, 1400 कौन सी रेंज में बैठ रहा है, इस रेंज में, तो यही मार्क करके आओगे। याद करो मैंने बताया था कि क्रेनियम कैपेसिटी के अगर पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो एक ऐसी स्टेज थी evolution के टाइम पे जिसमें क्रेनियम कैपेसिटी हमसे भी ज्यादा थी, तो वो कौन सी स्टेज है, निएंडरथल मैन, जिसमें क्रेनियम कैपेसिटी कितनी थी, 1300 टू 1600 सीसी, ठीक है। और ये कितने साल पहले की बात है, तो ये साल भी मेंशन है कि 1 लाख से चालीस हजार साल पहले ये लोग रहते थे, है ना। Okay, fully erect posture, height, omnivore, कैसे थे, केव ड्वेलर्स, केव्स में रहने लगते थे और अपने लोगों को बरी किया करते थे, ये भी लिखा हुआ है। चलो आगे देख लेते हैं। Use, uh, cave dwellers use hide to protect their bodies and buried their deads. हुआ क्या क्लियर? चलो इसका भी ले लो तुम स्क्रीनशॉट, मैं साइड हो जाती हूँ, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ओके, अब देखते हैं अगला वाला डिवीजन, क्योंकि अभी पूरा कहा कहानी आई कहाँ है। अब है होमो सेपियंस फॉसिलिस, मतलब ह्यूमन ही है पर फॉसिल के फॉर्म में मिला है। अभी मॉडर्न ह्यूमन तो जिंदा है, तभी तो हम पढ़ रहे हैं सारी चीजें। तो देखो इसकी क्रेनियम कैपेसिटी कितनी है, 1600 टू 50 सीसी, तुम्हारी बुक में मेंशन नहीं है पर फिर भी बता देती हूँ। ये भी ओमनीवोर था। अब इसमें क्या है, they had strong jaws with teeth close together, they were cave dweller, made painting, यही बेसिकली है ना। तो बुक में एज सच कुछ मेंशन नहीं किया, उन्होंने बस बताया है कि अर्ली मैन की प्री हिस्टोरिक मैन, इसी को क्या बोलते हैं, प्री हिस्टोरिक मैन, तो ये भी याद रखो।
ठीक है, तो प्री हिस्टोरिक मैन के बारे में मेंशन है जो पेंटिंग करता था, है ना, 18,000 साल पहले पेंटिंग मिली है भीमबेटका में, तो वो वही इंसान है। तो जिसने क्या किया है, केव ड्वेलर्स तो है, पेंटिंग भी है, carving in the cave, they develop culture and were called first modern man, मतलब पहली बार मॉडर्न मैन। ठीक है, और फिर आखिरी में तो जो है हमें होमोसेपियन सेपियंस, तो देखो जरा 1200 टू 1600 सीसी सेंटीमीटर क्यूब, तो fully erect posture, omnivore, they are living modern man, high intelligence है, they develop art, culture, language, speech etcetera and they cultivated crop and domesticated animal. तो बहुत बार डोमेस्टिकेशन एनिमल, एग्रीकल्चर इन्होंने ही स्टार्ट किया। बट अगर, अ, वापस क्वेश्चन इन जनरल आए, क्योंकि बहुत सारे क्रेनियम कैपेसिटी के बारे में बुक में मेंशन नहीं है, तो अच्छी चीज़ है, नोट डाउन कर लो। वापस क्या नोट डाउन करोगे, 1200 टू 1600 सीसी। ठीक है, और देख सकते हो तो उसका भी रेंज क्या था, अ, 1200 टू 1600 सीसी, किसका, निएंडरथल मैन का, मतलब सेम इंटेलिजेंसी लेवल थी। ठीक है, मैं साइड हो जाती हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं। ओके, अब अगला question, find out through internet and popular science article whether animal and other man have self consciousness. वापस इस टाइप के क्वेश्चन नहीं आएँगे, एनसीईआरटी में दिए है तो सॉल्व करेंगे। तो ये तो इन जनरल डिस्कशन हुआ कि बताओ सेल्फ कॉन्शियसनेस वाला कंसेप्ट इंसान में ही है कि बाकी एनिमल में है, तो चलो देख लेते हैं। There are many animal other than human which have self consciousness. An example of animal being self consciousness is dolphin. They have highly, they are highly intelligent, they have a sense of self and they also recognize other among themselves and other. अब सेल्फ कॉन्शियसनेस का मतलब क्या, मतलब पता हो कि तुम कहाँ हो और तुम्हारे आसपास क्या हो रहा है। तो ऐसे तो डॉग्स भी है, एलिफेंट्स भी है, उसके बाद मतलब जिनका आईक्यू लेवल हम बोल सकते हैं कि हाँ अगर हमने उनको कुछ बताया तो वो चीज़ समझ में आती है ना, ग्रास्प कर लेते हैं, तो उसी को सेल्फ कॉन्शियसनेस बोलते हैं कि कहाँ हो, कहाँ प्रेजेंट हो, क्या हो रहा है तुम्हारी सराउंडिंग में, उसको हम क्या बोलते हैं, सेल्फ कॉन्शियसनेस। ठीक, तो वो किस किस में, वापस इस टाइप के क्वेश्चन नहीं आएँगे, गारंटी लिख लो नहीं आएँगे। पर किस टाइप के क्वेश्चन आएँगे, जो इसका पहला वाला क्वेश्चन था, पूरा ट्रेस करो ह्यूमन, ह्यूमन evolution को, पक्का आएगा, उस टाइप का क्वेश्चन पक्का आएगा। देखो तो कौन कौन सा है, डॉल्फिन है, वो हाईली इंटेलिजेंट होती है। They have a sense of self and they also recognise other among themselves and other. They communicate with each other by whistle, tail slapping and other body movement. Not only dolphin, there are certain animals such as crow, parrot, chimpanzee, gorilla, orangutan etcetera which exhibit self consciousness. तो बहुत सारे एनिमल है, ऐसे समझ लो बेसिकली वो सारे एनिमल जिनको हम डोमेस्टिकेट कर सकते हैं ना, सारे के सारे सेल्फ कॉन्शियसनेस वाली जगह पे, मतलब सब में सेल्फ कॉन्शियसनेस नाम की चीज़ है। ठीक है, और बाकी वाइल्ड में भी है, चिंपैंजी हो गए, गोरिल्ला हो गए, ओरंगुटान हो गए। ठीक, मूव करें आगे।
चलो Question number six, list 10 modern day animal and using the internet source link in the corresponding ancient fossil, name both. तो ये क्वेश्चन वापस बुक में नहीं है, पर चांसेस जरूर है, क्योंकि सबके बारे में क्या पूछा गया है, उनके फॉसिल के बारे में पूछा गया है। मतलब आज का जो एनिमल तुमको दिख रहा है और उससे रिलेटेड फॉसिल जो पूछा जा रहा है, तो दोनों पे क्या आ सकता है, बहुत स्ट्रॉन्ग क्वेश्चंस आ सकते हैं। भले बुक में कुछ भी मेंशन नहीं, पर क्वेश्चन तो पूछा जा सकता है। तो चलो देख लेते हैं इसका आंसर। तो देखते हैं क्वेश्चन सिक्स क्या बोल रहा है। List and modern day animal and using the internet resource link it to the corresponding ancient ancient fossil, name both. तो इस टाइप का क्वेश्चन वापस बता देती हूँ, आएगा नहीं, ठीक है। कहाँ आ सकता है? अब अगर आ भी गया मैम तो आ भी गया मैम तो आएगा वो वन मार्कर या टू मार्कर में, जहां वो डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेंगे। अगर ट्वेल्थ बोर्ड की बात करूं तो, अगर मैं बात करूं एंट्रेंस एग्जाम की, तो एंट्रेंस एग्जाम में तो ये आने नहीं वाला, आया तो तुम्हें ऑप्शन में दिखेगा, मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, मैच द फॉलोइंग के फॉर्म में या फिर कोई स्टेटमेंट दिया रहेगा और फिर तुमको रीअरेंज करना पड़ेगा या चूज करना पड़ेगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की one and two are correct, two and three are correct. उस कंडीशन में, मतलब उस टाइप के क्वेश्चन में ये तुमको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। अब बेसिकली क्वेश्चन बोल क्या रहा है तो समझते हैं। ये क्वेश्चन ये बोल रहा है कि आज दो दस मॉडर्न डे एनिमल मिलते हैं, उनका ट्रेसिंग करो कि वो एक्चुअली ओरिजिनेट कौन सी वाली स्टेज से हुए। जैसे अगर मैं बोलूँ ह्यूमन, अब ह्यूमन भी तो एक एनिमल है, तो अब बोलो, अगर मैंने बोला कि चलो बताओ ह्यूमन का डिसेंट मतलब कौन है, मतलब हम ह्यूमन का डिसेंट नहीं, हम किस वाली स्टेज से निकले हैं या हमारा ओरिजिनेशन या evolution कौन सी स्टेज से हुआ है। तब बोलोगे मैम हम तो बंदर से निकले, नहीं वो नहीं पूछ रही मैं, टेक्निकल पूछ रही हूँ। तो अगर मैं बोलूँ ऐसी स्टेज जो मोर लाइक ह्यूमन थी तो आंसर क्या आएगा, रामापिथेकस। अगर मैं बोलूँ कि मोर लाइक एप वाली स्टेज थी तो फिर आएगा कौन सा, ड्रांडोपिथेकस। पर मैं यहाँ पूछ रही हूँ कि ह्यूमन का evolution कहाँ से हुआ, मतलब ज्यादा ह्यूमन लाइक फीचर्स कौन से वाले फॉसिल में मिले थे, तो रामापिथेकस। तो बेसिकली यहाँ पे दस ऑर्गेनिज्म का जो डे टू डे लाइफ वाले मॉडर्न डे एनिमल्स है उनका यही करना है। अब उसमें भी कुछ कुछ ऑर्गेनिज्म है जो तुमको याद करके जाने पड़ेंगे, बाकी का चांसेस थोड़ा कम है। पर वापस मैंने कहा कि ऑप्शंस में, एंट्रेंस एग्जाम के ऑप्शन में मिल जाएगा, ठीक। तो चलो देखते हैं अब इसमें क्या करना है। सबसे पहले तो ले लेना है स्क्रीनशॉट, क्योंकि तुम ये पढ़ चुके हो, मैन का जो रामापिथेकस होता है ये तुम ऑलरेडी पढ़ चुके हो, बाकी के बारे में तुम्हें कोई आइडिया नहीं। अब बाकी के बारे में मैं जिस जिस में टिक करूंगी वो जरूर पढ़ लेना, क्योंकि उससे रिलेटेड क्वेश्चन एक्सरसाइज में ही आगे पीछे कहीं दिए हुए हैं। जैसे हॉर्स हो गया तो इको हिप्पस, तो ये इसका इन्होंने जो आखिरी वाला क्वेश्चन है अगर देखोगे तो इन डिटेल पूरा पूछ लिया है कि पूरे स्टेजेस बताओ। अब बोलोगे मैम जब हमने पढ़ा ही नहीं तो ये कैसे क्वेश्चन पूछ रहे, तो वो उन्होंने लिखा है ना कि इंटरनेट का यूज करो, पर एग्जाम में ऐसा कोई नहीं बोलने वाला इंटरनेट का यूज करो, बस लिख के आओ, क्योंकि वो मान के चल रहे हैं कि अगर एक्सरसाइज में कोई क्वेश्चन आया है तो उनका पूरा हक बनता है क्वेश्चन पूछने का, अगर ट्वेल्थ बोर्ड के बारे में बात करूँ तो। और बाकी के जो ऑप्शंस बच गए वो तो तुम्हें कहाँ मिलने वाले हैं, सीधे से सीधे मिलेंगे तुमको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के फॉर्म में।
ठीक, अब आते हैं डॉग, कैमल, एलिफेंट। अब इसमें से किसका याद करोगे? डॉग का जरूर याद करके जाना, क्योंकि ये वो एनिमल है जो ओरिजिनली नहीं था, हमने डोमेस्टिकेट कर करके कर करके ये पूरी ब्रीड बनाई है। मतलब कैसे, अगर याद होगा कि डॉग ओरिजिनेट कहाँ से हुआ है, वुल्फ से, है ना। फिर ये अलग बात है कि हमने उसको डोमेस्टिकेट कर करके हमने अपने पास रखा, और आज का ये, ये टाइम है कि डॉग ऐसे पूरा अलग ब्रीड दिखता है और एक्चुअली ओरिजिनेशन कहाँ से है उसका, वुल्फ से है। तो डॉग का जरूर याद कर लेना, क्योंकि क्वेश्चन आता है first animal to be domesticated, तो उसका आंसर है डॉग। ठीक, तो इसका जरूर याद से इसका भी याद कर लेना। उसके बाद कैमल एंड एलिफेंट्स के थोड़े चांसेस कम है, पर फिर भी मैं बोलूँ कि चलो बताओ कैमल और एलिफेंट में से किसका याद करके जाओगे, तो एलिफेंट का याद करके जाओगे। क्यों? क्योंकि अगर हम बात करें यूज एंड डिसयूज वाले ऑर्गन वाले सेक्शन में, लेमार्किज्म में, तो वहां पे अगर याद होगा जिराफ का एग्जाम्पल लिया गया है और थोड़ा बहुत सेम चीज सपोर्ट करके एलिफेंट, एलिफेंट का भी एग्जाम्पल लिया गया है। ठीक है, एक लाइन लिखी है, तो अगर मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं कि क्वेश्चन में उन्होंने पूछा है तो इसमें से भी सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी कौन से एनिमल की हो रही है, तो जो एनिमल इस चैप्टर में किसी कंटेक्स्ट में रेफर किया गया है तो उसके चांसेस सबसे ज्यादा हो जाते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगर तुम देखो वेल, फिश, टेट्रापोड, बैट और जिराफ, तो वापस मैंने कहा जिराफ का सबसे पहले याद कर लेना, क्योंकि हो सकता है ये क्वेश्चन कैसे पूछ ले, वो इस क्वेश्चन को मतलब जिराफ वाले को, क्योंकि जिराफ का एग्जाम्पल लिया था लेमार्क ने पूरा use and disuse of organ को एक्सप्लेन करने के लिए, तो वो दो क्वेश्चन को कंबाइन करके उसमें से एक पार्ट ये पूछ लेंगे। मतलब वो पूछेंगे बेसिकली तुमसे पूरा लेमार्किज्म ही पूछेंगे कि, uh, with the help of a suitable example या with the help of example taken by Lamarck, जैसे जिराफ की नेक वाला, फिर ये पूरा एक्सप्लेन करो और उसका एक छोटा सा सब पार्ट रहेगा जिसका वन मार्क या हाफ मार्क की वैल्यू रहेगी, और वो पूछेंगे बताओ कि जिराफ का फॉसिल कौन है या कौन से वाले फॉसिल से हम बोल सकते हैं कि जिराफ आज इवॉल्व हुआ है, तो इसलिए जिराफ का जरूर याद कर लेना। रही बात वेल, फिश, टेट्रापोड और बैट की, तो फिर उसमें अगर करना ही है तो फिर टेट्रापोड्स का जरूर कर लेना, ठीक है, क्योंकि एम्फीबिया टेट्रापोड्स मतलब क्या, पूरा एम्फीबिया वाली कैटेगरी, इसलिए उस पर भी अलग-अलग जगह मेंशन है, इसलिए उसका भी पढ़ लेना। हुआ क्लियर इतना? तो ये अपन को इसका कोई ऑप्शन नहीं है, एज इट इज याद करके जाना है, बुक में नहीं दिया हुआ है, तुम जरूर याद कर लेना, जितने एटलीस्ट मैंने मार्क किए उतने तो याद मिनिमम करके जाना। ठीक, वापस एंट्रेंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ट्वेल्थ बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से जिराफ की हा, एकदम हाईएस्ट संभावना है, उसके बाद एलिफेंट, डॉग और मैन की। हुआ क्लियर? चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question 7, practice drawing various animal and plants. इस टाइप का क्वेश्चन नहीं आने वाला, ये बेसिकली पूछ रहे हैं कि ड्रॉ करके दिखाओ अलग-अलग एनिमल और प्लांट्स, तो ये तो जरूरत नहीं है। तो ये ऐसे ही लिखा हुआ है कि टीचर और पेरेंट्स को पूछो, ये तो नॉर्मल में नहीं आएगा, नहीं आएगा, मत चिंता करो, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है इसलिए यहाँ दिख रहा है, पर नहीं आएगा। तो यही है कि ने-, जो जो टीचर और पेरेंट्स से पूछो, सजेस्ट करो names of plants and animals और ड्रॉ करके दिखाओ, वापस कोई नहीं पूछने वाला इस टाइप का क्वेश्चन, ठीक है। तो अब तुम समझ सकते हो कि शायद इस टाइप के क्वेश्चन ही एक रीजन रहा होगा कि पिछले साल ये चैप्टर ओमिट हो गया होगा।
थोड़ा सा रीजन था, पर एक मेन रीजन था कि ऑलरेडी तुम लोग टेंथ में evolution पढ़ चुके हो, इसलिए उन्होंने ये चैप्टर को ओमिट किया था पिछले साल, इस साल नहीं ओमिट हुआ है। तो चलो अब काम के क्वेश्चंस देख लेते हैं। Describe one example of adaptive radiation, बिल्कुल आ सकता है 110% वाला क्वेश्चन। अडेप्टिव रेडिएशन पे हर अल्टरनेट ईयर ट्वेल्थ बोर्ड में एक नए क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। तो हमें पता है अडेप्टिव रेडिएशन कब हो रहा है, जब कैसा हो रहा है, ज्योग्राफिकल आइसोलेशन हो रहा है। रिजल्ट ये हो रहा है कि कुछ टाइम के बाद ऐसा लग रहा है वो स्पीशीज ही पूरी बदल चुकी है। और उसका एग्जाम्पल तुम डार्विन फिंचेस बता सकते हो, और एग्जाम्पल मार्सुपियल और प्लासेंटल मैमल्स का कंपैरिजन बता सकते हो। ठीक, चलो देख लेते हैं answer. Adaptive radiation is an evolutionary process that produce new species from a single rapid diversification lineage. ठीक है, This process occurred due to natural selection. An example of adaptive radiation is Darwin finches found in Galapagos Island. अब जब भी वापस अगर देखो, अगर क्वेश्चन में मेंशन है या ना हो कि एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन करो, पर अगर तुम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हो किसी कंसेप्ट का एग्जाम्पल, तो क्या करोगे, पूरा एग्जाम्पल के सहित हर चीज एक्सप्लेन करके इन डिटेल मेंशन करके आओगे। ये मैंने पहले भी बताया था, क्योंकि वो मेंशन नहीं करेंगे क्वेश्चन में, पर मार्किंग स्कीम में जरूर उसकी मार्किंग वेटेज रहेगा। सिमिलरली अगर कोई डायग्राम तुम्हारे एनसीईआरटी में ड्रॉन है, फिर क्वेश्चन में वो नहीं मेंशन कर रहे, तुम ये मत सोचो कि यहाँ लिखा थोड़ी ना है कि डायग्राम बनाना है, तो वेट करोगे क्या क्या डायग्राम बनाने का, बना के आओ डायग्राम। क्या पता जब मार्किंग स्कीम में हम लोग चेक करने बैठे तो कुछ मार्क्स उस डायग्राम के ऊपर भी रहे। ठीक, ये हुई दूसरी चीज। तो अब देख लेते हैं वापस, हम पढ़ चुके हैं किसका नतीजा होता है, ज्योग्राफिकल आइसोलेशन का। बहुत सारे मैंने अभी बोला एग्जाम्पल कैसे है एडेप्टिव रेडिएशन के, डार्विन फिंचेस। कौन सी फिंचेस थी, मतलब फिंचेस मतलब नॉर्मल चिड़िया, किसने स्टडी की थी, डार्विन में, इसलिए उन, उनका नाम बाद में डार्विन फिंचेस से पड़ गया। कहाँ पड़ी थी, गैलापागोस आइलैंड पे। कैसे पहुँचे डार्विन उस गैलापागोस आइलैंड पे, एच एम एस बीगल के थ्रू, सी वॉयज के थ्रू। ठीक, वहाँ पहुँचे, उन्होंने क्या देखा कि सारी चिड़िया ओरिजिनेट तो एक सीड ईटिंग चिड़िया से ही हुई है, पर धीरे धीरे म्यूटेशन हुआ, वेरिएशन हुआ, नेचुरल सिलेक्शन हुआ, और रिजल्ट ये हो गया कि सबकी बीक अलग अलग है, उनके अकॉर्डिंग उनके फीडिंग हैबिट्स अलग अलग है और हैबिटेट भी चेंज हो गया। ये अलग बात है कि एक ही आइलैंड पे मिल रही है, ओरिजिनेट एक ही से हुई है, पर अब सब में वेरिएशन दिख रहा है। हुआ क्लियर? तो वो स्टार्ट करते हैं। A large variety of finches is present in Galapagos Island that arose from a single species. याद करो एडैप्टिव रेडिएशन किस टाइप का एग्जाम्पल है, डाइवर्जेंट evolution, क्योंकि सोर्स तो सेम है, सिंगल स्पीशीज से ओरिजिनेट हुआ, ये अलग है कि अलग-अलग स्पीशीज में ओरिजिनेट हो गए। ठीक, तो डाइवर्जेंट evolution में तुम होमोलोगस ऑर्गन भी पढ़ चुके हो और साथ में एडेप्टिव रेडिएशन भी पढ़ रहे हो।
अब आगे, ठीक है, which reach this land accidentally, गलती से पहुँच गई। As a result, many new species have evolved, diverged, evolved, diverged, adapted to occupy new habitat. Evolve क्यों? ओरिजिनली पहुँची थी वहाँ पे सीड ईटिंग बर्ड, ठीक है, पर इन केस रैंडमली म्यूटेशंस आने लगे, अब वो म्यूटेशन उनके फेवर में जाने लगे, फेवर में मतलब उस, अ, स्पीशीज को या उस चिड़िया को सर्वाइव करने में हेल्प कराने लगे। तो वही ऐसे म्यूटेशन जो फेवर में जा रहे हैं, नेचुरल सिलेक्शन करा रहे हैं, तो बट ऑब्वियस अगली जनरेशन में पास ऑन होंगे और रिजल्ट ये होगा कि पास ऑन होते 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 अब वो पर्टिकुलर पॉपुलेशन को तुम ओरिजिनल पॉपुलेशन के साथ कंपेयर करोगे, ऐसा लगेगा एकदम ही अलग स्पीशीज है। ठीक, आगे देखते हैं। These finches have developed different eating habits and different types of beak to suit their feeding habits. Uh, the insectivorous, blood-sucking and other species of finches with varied dietary habits have evolved from a single seed-eating finch's ancestor. हुआ क्लियर? अब ये कहाँ से आया, ये इनमें चेंज कहाँ से आया, ये चेंज कहाँ से आया? म्यूटेशन के थ्रू। और ऐसा म्यूटेशन जो पॉजिटिव था, जो बेनिफिट दिला रहा था उन फिंचेस को, उनके सर्वाइवल में हेल्प कर रहा था, सिंस उनके सर्वाइवल में हेल्प कर रहा था तो वो आगे बढ़ गया, वो कैरी ऑन हो गया। हुआ क्लियर? चलो तो अब बोलोगे मैम ये अंडरलाइन इतना सारा क्यों क्यों किया है, क्योंकि ये जितना भी अंडरलाइन किया है ये है वो तुम्हारे कीवर्ड्स। कीवर्ड्स मतलब जब हम लोग चेक करेंगे और तुमने ऐसा पैरा लिखा हो और पैरा लिखा हो ठीक है, पर अगर उनमें ये वर्ड्स नहीं रहे तो क्या हो जाएगा, जीरो मार्किंग जाएगी। यकीन मानो ये वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। चलो, और अपने पॉइंट्स भी जो मैं बोलती हूँ ना कि क्वेश्चन को याद भी इसी फॉर्म में किया करो, तो वर्ड फिंगर टिप्स पे आने चाहिए कि अडेप्टिव रेडिएशन पूछा तो क्या बोलोगे, ज्योग्राफिकल आइसोलेशन के कारण क्रिएट हुआ है। दूसरा बोल सकते हो डाइवर्जेंट evolution है, बोल सकते हो एक ही स्पीशीज से ओरिजिन, अब उसका एग्जाम्पल कैसे दे सकते हो, फिंचेस का एग्जाम्पल लेके कि एक ही स्पीशीज से ओरिजिनेट हुए, रिजल्ट ये हुआ म्यूटेशन आए, वेरिएशन आए, नेचुरल सिलेक्शन हुआ, एडेप्टेशन होने लगा हैबिटेट में, फीडिंग हैबिट में चेंज आ गया, सर्वाइवल फिट होने लगे और रिजल्ट ये हुआ कि आज पूरी डिफरेंट स्पीशीज है। ओरिजिनेट सारी की सारी एक से हुई थी, सोर्स एक ही था, बस चेंज आने लगे। अब फिंचेस मेंशन किया तो मेंशन करना पड़ेगा कि बीक अलग हो गई, फीडिंग हैबिट अलग हो गई, insectivorous, blood sucking, frugivorous, seed eating, सब अलग अलग कैटेगरी मिलने लगी। हुआ क्लियर? चलो question number 9, can we call human evolution as adaptive radiation? क्या हम ह्यूमन evolution को एडेप्टिव रेडिएशन बोल सकते हैं? नहीं। क्यों? आज भी हम रेसेस में डिवाइड हो गए, मतलब हम सारे के सारे बने थे या ओरिजिनेट हुए थे अफ्रीका में, ठीक, पर अलग-अलग जगह पहुँचे, मॉर्फोलॉजिकल चेंज है, एनाटॉमिकल आज भी सेम है, ठीक, और उसके बाद जेनेटिकली भी आज भी सेम है। मॉर्फोलॉजिकल ये चेंजेस आए कि अलग-अलग रेसेस क्रिएट हो गई, मंगोलियन रेस क्रिएट हो गई, एशियन रेस क्रिएट हो गई, अफ्रीकन रेस क्रिएट हो गई। पर अगर आज भी जो चाइना में मिल रहा है वो भी होमो सैपियंस है, जो अफ्रीका में मिल रहा है वो भी होमो सैपियंस है, जो नॉर्वे या डेनमार्क में इंसान मिल रहा है वो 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 भी होमो सैपियंस है, जो एंटार्क्टिका में रिसर्च करने गया है वो भी होमो सैपियंस है, और जो मार्स पे गया है वो भी होमो सैपियंस ही है। ठीक, कोई अलग नहीं है, सबके सब क्या है, होमो सैपियंस। एडेप्टिव रेडिएशन का रिजल्ट क्या होता है कि जहां से जिस भी स्पीशीज से वो ओरिजिनेट हुए, रिजल्ट ये हो जाता है कि रेडिएशन या एडेप्टेशन के कारण इतना ज्यादा चेंजेस आता है कि ये स्पीशीज अलग बन जाती है और जो ओरिजिनल स्पीशीज है वो अलग बन जाती है। हम ओरिजिनेट कहाँ से हुए, अफ्रीका से, पर आज भी अफ्रीकन लोग भी होमो सेपियंस है, मतलब जहां से ओरिजिनेट हुए, और हम भी, चाइना का इंसान भी, आ, उसके बाद तुम्हारा नॉर्वे का इंसान भी, मार्स वाला इंसान भी, एंटार्क्टिका में जो पढ़ाई कर रहा है, पढ़ाई मतलब साइंटिस्ट है, वो भी सबके सब क्या है, होमो सेपियंस। याद करो हम स्पीशीज की डेफिनेशन ही बोलते हैं कि ऐसा ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म जो इंटरब्रीड कर सकता है और फर्टाइल ऑफस्प्रिंग को प्रोड्यूस कर सकता है, और जो स्पीशीज बहुत कम स्पीशीज में नेचुरली कि इंटरब्रीड करने के बाद फर्टाइल ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होता है। पर वापस याद रखना है कि आज भी हम कौन सी कैटेगरी, हमारा आज भी साइंटिफिक नेम क्या है, होमो सैपियंस ही है। हुआ इतना क्लियर? तो चलो देख लेते हैं। तो आंसर है क्या, no. Human evolution cannot be called adaptive radiation. This is because adaptive radiation is an evolutionary process that produce, देखो क्या है, new species from a single, मतलब ओरिजिनल स्पीशीज में से नई स्पीशीज का क्रिएट होना। ह्यूमन में ऐसा हुआ है क्या? नहीं। डार्विन फिंचेस में ऐसा हुआ है क्या? हाँ। मार्सुपियल और प्लासेंटल मैमल्स के बीच में ऐसा हुआ है क्या? हाँ। इंसान में नहीं, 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 अलग अलग रेसेस क्रिएट हो गई हैं, स्पीशीज तो वही है। आगे रैपिडली डाइवर्सिफाइंग लीनिएज, अब ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि कैसा डाइवर्सिफिकेशन हो रहा है, रैपिड, और कैसे लीनिएज के through, which is not the case with human evolution. Human evolution is a gradual process that took place slowly with time. It represents an example of anagenesis. तो ये अपन को याद रखना है, ठीक है। हुआ इतना क्लियर? तो वापस एडेप्टिव रेडिएशन का एग्जाम्पल नहीं है। अब सोचो यही क्वेश्चन को एमसीक्यू के फॉर्म में, स्टेटमेंट के फॉर्म में आ जाए, मतलब असर्शन रीजन में भी आ जाए, मतलब देखो है तो सब्जेक्टिव, इसी को कन्वर्ट किया जा सकता है किसमें, असर्शन रीजन में भी, स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू के फॉर्म में भी, या फाइंड द इनकरेक्ट वन में भी, पर उसमें पता होना चाहिए कि एडेप्टिव रेडिएशन का एग्जाम्पल ह्यूमन नहीं है। हुआ क्लियर? चलो देख लेते हैं आखिरी question. Question 10. Using various resources such as your school, library or internet and discussion with your teacher, trace evolutionary stage of any one animal, say horse. वापस इस टाइप के क्वेश्चन नहीं आएंगे, बट सिंस उन्होंने हॉर्स मेंशन किया है वापस पढ़ना पड़ेगा, तो हो सकता है एंट्रेंस एग्जाम में ये क्वेश्चंस आ जाए। तो देख लेते हैं आंसर क्या करने वाले हो, स्क्रीनशॉट लेने वाले हो सबसे पहले तो, ठीक है। उसके बाद मैं और पिक्चर मतलब अगली स्लाइड दिखाऊंगी, उसका भी आराम से स्क्रीनशॉट ले लेना और पढ़ लेना। ट्वेल्थ बोर्ड में चांसेस कम है। evolution वाले टॉपिक में से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं तुम्हारे evolution of man पे। उसके बाद वो पूरा जो एरा, पीरियड, एपोचेस पूरा ट्रेस डाउन करो उसके ऊपर, और फिर एडेप्टिव रेडिएशन के ऊपर, या फिर बिस्टन बेटुलेरिया वाले पे जो evolution बिफोर आवर आइज है ना, वो वाले, उस पर ज्यादा क्वेश्चंस बनते हैं। इन चार टॉपिक्स पे सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से। एंट्रेंस एग्जाम में तो उनको कंपटीशन का लेवल टफ करना तो जरूर देंगे वो क्वेश्चन, जरूर देंगे, ठीक है। पर अगर मीडियोकर रखना है तो फिर ऐसा, क्योंकि जनरली वो एरिया है ग्रे एरिया जो जनरली स्टूडेंट्स छोड़ के जाएंगे, ठीक है। चलो देख लेते हैं। The evolution of horse started with Eohippus during Eocene period. It evolved the following evolutionary stage: gradual increase in body size. अच्छा एक और चीज, अगर तुम देखो, तुमने इंसाइक्लोपीडिया में भी देखा होगा, नेट जियो पे भी देखा होगा। अब आ, हम बोल सकते हैं कि जिराफ का एग्जाम्पल तो वो यूज एंड डिसयूज से बताया गया, पर हमें पता है उसके कारण नहीं हुआ। हर एनिमल पहले छोटा था। जब मैंने एक्सप्लेन भी किया था कि आज जो एलिफेंट देख रहे हो वो इतने बड़े साइज का नहीं था, अराउंड अराउंड एक हिप्पो के साइज का था, और वो वहां हिप्पो के साइज से एलिफेंट बन गया। सिमिलरली जिराफ को ले लो तो जिराफ भी छोटा सा था, वो आज इतना बड़ा हो गया। फिर उसके बाद अगर तुम वापस ये म्यूटेशन के कारण हो रहा है, यूज एंड डिसयूज के कारण नहीं हो रहा। अगर तुम बात करो हॉर्स की, तो हॉर्स भी कभी पिग साइज का था, आज हॉर्स के साइज में बन गया, ठीक। चलो देख लेते हैं तो क्या हो रहा है evolution के साथ, साइज में इंक्रीज हो रहा है, तो gradual increase in body size, elongation of head and neck region, ये सबसे ज्यादा हो रहा है। अगर तुम जिराफ में देखो तो हेड एंड नेक रीजन, अब ये तो एग्जाम्पल ही अपन स्टार्ट कर रहे हैं हॉर्स का। और अच्छा हॉर्स में भी देखो गर्दन लंबी हो गई, ठीक है। अगर हाथी में देखो तो हाथी में भी जो मेन है हेड एंड नेक रीजन का सबसे ज्यादा एलोंगेशन हुआ है। Increase in the length of limbs and feet, gradual reduction of lateral digits, enlargement of third functional toe, then strengthening of the back, development of brain and sensory organ. But obvious ये तो होना ही चाहिए। अगर evolution में सेंस ऑर्गन और ब्रेन का डेवलपमेंट नहीं हो रहा है तो एक किस टाइप का evolution हुआ, रिवर्स evolution हो रहा है क्या? ऐसा कुछ नहीं होता है ना। evolution मतलब आप जितने थे अब आप और मॉडर्न बनते जा रहे हो। मॉडर्न मतलब वेस्टर्नाइज कल्चर नहीं बोल रहे, मॉडर्न मतलब आप अपडेट होते जा रहे हो। जैसे मैंने बोला अगर कि बहुत ज्यादा मोबाइल की टेक्नोलॉजी का evolution हुआ है, तो पहले कैसा मोबाइल आता था, वो ऐसा वाला ब्लैक कलर का नोकिया वाला है ना, फेंक दो सर फूट जाएगा, मोबाइल नहीं फूटेगा, उस वाले कैटेगरी का मोबाइल था। अब क्या हो रहा है फिर, पर वो टच वाला पैड था, कलर नहीं थे, सिर्फ कॉल और आ, मतलब कॉल रिसीव कर सकते थे, कट कर सकते थे, मैसेज कर सकते थे। बट अब क्या हुआ है, evolution हुआ है। evolution मतलब साइज भी बढ़ा है, अब वापस कुछ जगह साइज भी छोटा हो जाएगा, पर टेक्नोलॉजिकल वाइज टच स्क्रीन हो गया, वाईफाई आएगा आ गया, ब्लूटूथ आ गया, ये सब कुछ पहले चीजें नहीं थी, जीपीएस आ गया, तो ये तो पहले कुछ नहीं था। अब ये क्या टेक्नोलॉजी का evolution हुआ है। तो सिमिलरली जब भी किसी ऑर्गेनिज्म का evolution होता है तो बट ऑब्वियस क्या बढ़ना चाहिए उसका, ब्रेन एंड सेंसरी ऑर्गन। अरे तुम एक कंप्यूटर का एग्जाम्पल देख लो, मैंने बताया था कि सबसे पहले जो कंप्यूटर आता था वो एक रूम के बराबर होता था, ठीक है। फिर उसके बाद घर पे, घर घर पे जो कंप्यूटर आने लगा उसमें स्टोरेज कैपेसिटी इतनी कम थी और जो स्टोर करना रहता था हम फ्लॉपी में स्टोर करते थे, कुछ एमबी स्टोर होता था। सोचो सुनने में भी कितना खराब लग रहा है, एमबी स्टोर होता था। फिर उसके बाद आईसीडी, डीवीडी, फिर पेन ड्राइव, और अब तो खैर पूरा हर चीज़ ऑनलाइन ही स्टोर हो जाती है, ठीक। आगे देखते हैं, increase in the complexity of teeth for feeding on grass. तो ये भी एक पॉइंट याद रखना है कि क्या कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ी, टीथ की कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती चली गई, मतलब ऑर्गेनिज्म मल्टीसेलुलर तो था, अब और कॉम्प्लिकेटेड बनने लगा, ठीक है। कॉम्प्लिकेटेड इन द सेंस अब कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्सिटी आने लगी, ठीक है। साथ में ब्रेन साइज, मतलब बोल सकते हैं यहाँ पे हम इनडायरेक्टली कि क्रेनियल कैपेसिटी बढ़ी। देखो evolution of human में भी हमने देखा था क्रेनियल कैपेसिटी बढ़ना, तो डेवलपमेंट भी हुआ ब्रेन का, सेंसरी ऑर्गन का, बैक स्ट्रेंथ हुई, उसके बाद नेक वाला रीजन एलोंगेट हुआ, लिम्स एलोंगेट हुए, एनलार्जमेंट हुआ थर्ड फंक्शनल टो, फिर लेटरल डिजिट्स में रिडक्शन हुआ, ठीक। तो और साइज की, बॉडी का साइज बढ़ा। अब जो उन्होंने क्वेश्चन पूछा है, क्या क्वेश्चन पूछा है कि हॉर्स के बारे में पूरा एट द एंड सब कुछ बताओ। तो वापस स्टार्ट कहाँ से करेंगे, नीचे से, है ना, नीचे से इओसीन, फिर ओलिगोसीन, मायोसीन, प्लियोसीन और प्लिस्टोसीन। अब बोलोगे मैम ये तो सब हमने पढ़ा ही नहीं है। अब देखो यही बात है कि मैंने कहा था कि इन डिटेल हर इसका मैंने नाम लिखवाए थे, तुम्हारे उस वाले टेबल में सारे नाम लिखे हुए हैं, ठीक है। तो नाम आ सकते हैं वापस। अब सिंस एनसीईआरटी मैंने दिए पर क्वेश्चन में पूछ रहे हैं तो वो पूछा जा सकता है, तो अपन को याद रखना है। अभी जो हॉर्स है उसको हम क्या बोलते हैं, एक्वस। अब वो स्टार्ट कहाँ से हुआ, इकोहिप्पस, फिर मीजोहिप्पस, फिर मेरा मर्सी हिप्पस, प्लीरियोहिप्पस और एक्वस, ठीक। अब इसके कुछ कुछ डिस्टिंग्विश कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ लेने हैं, जैसे इकोहिप्पस मतलब जब जब वो हॉर्स, अभी वाला हॉर्स नहीं, एकदम पहला वाला प्रिमिटिव हॉर्स जो इवोल्यूशनरी स्टेज। सोचा ऐसे एक और क्वेश्चन आया था कि ट्रेस डाउन करना था कि कौन से फॉसिल से ऑब्टेन करे कि हमने ऑब्टेन किया हुआ है, जिससे हमने बताया कि अच्छा हॉर्स यहाँ से ट्रेस हुआ है, तो उसका हमने आंसर लिखा था इकोहिप्पस। इसलिए ये क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट हो गया, हॉर्स वाला तो और इंपॉर्टेंट हो गया। तो it has had a short neck and head and neck, it had four functional toe and a split of 1 and 5 on each limb, hind limb, and a split of 1 and 3 in each four limb. अब बोलोगे मैम ये क्या है, स्प्लिट इन द सेंस कि कैसे टो का डिवीजन है वो बता रहे कि वन एक जगह वन है और एक जगह फाइव है। अब बोलोगे अपना कैसा है, ये वन है और ये फोर है, ठीक है। तो वैसे वो स्प्लिट बता रहे टोस का कि हाइंड लिम्ब पे मतलब पीछे वाले पैर पे कैसा डिवीजन था, वन और फाइव का डिवीजन था, और सामने वाले पे वन एंड थ्री का डिवीजन था। The molars were short crown that were adapted for grinding the plant diet. उसके बाद कौन आया, मीजोहिप्पस। अब ये क्या, थोड़ी सी हाइट बढ़ी, तो slightly taller than Eohippus, it has three toes in each foot. अब देखो टो का नंबर भी कम होता गया, अभी कितने थे, one and five and one and four, अब सिर्फ थ्री थ्री आ, बोल सकते टोज थे ईच फुट पे। उसके बाद आते हैं मर्सी हिप्पस। फिर उसके बाद it has size of approximately 100 centimetre, although it still had three toe in each foot, but it could run on one toe. The side toe did not touch the ground and molar were adapted for chewing the grass. फिर आखिरी आखिरी सेकंड लास्ट आता है Pliohippus. It represent the modern horse and was around 108 centimetre tall. It has a single functional toe with split of two and four in each limb. और आखिरी में जो आज का हमारा घोड़ा है या हॉर्स है, तो Pliohippus gave rise to Equus और the modern horse with one toe in each foot. They have incisors for cutting grass and molar for grinding food. तो अब ये क्या करोगे, इन सबके स्क्रीनशॉट लोगे, क्योंकि सिंस एनसीईआरटी में मेंशन किया हुआ है तो पेपर के लेवल को टफ बनाना है, कौन से एंट्रेंस के, तो ये जरूर पूछ लेंगे। और दो दो बार हॉर्स के बारे में इन डिटेल डिस्कस किया हुआ है, तो ये मान के चलो कि हॉर्स की जो इवोल्यूशनरी स्टेज है, जो फॉसिल वाली स्टेज है, उसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। और तुम ये नहीं बोल पाओगे कि out of the course NCERT book में कहीं नहीं दिया हुआ है, नहीं, एक्सरसाइज में दिया है तो आने की क्या है, सबसे ज्यादा संभावना है। तो ले लो जरा इसका स्क्रीनशॉट, इसका, फिर उसके बाद आते हैं इसका, इसका और इसका। अब इन पांच स्टेज में से भी सबसे इंपॉर्टेंट कौन सी है, लेटेस्ट वाली, और कहां से ओरिजिनेट हुई वो वाली, ठीक। और इसी के साथ तुम्हारे एनसीईआरटी क्वेश्चंस होते हैं खत्म। तो क्या करेंगे हम, अगर कुछ कोई टॉपिक छूट गया है, रिवाइज करना है फिर से, तो वेबसाइट पे जाओ, टाइप करो www.magnetbrains.com। जैसे ही टाइप करोगे और एंटर दबाओगे तो ये होम पेज आएगा, और ये होम पेज आएगा तो अब तुम सिर्फ ग्रेड ट्वेल्थ का ही नहीं देख सकते हो। देखो मैग्नेट ब्रेन, मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे तुमको कंटेंट मिलता है फ्री, यानी फ्री एजुकेशन, राइट, और मतलब फ्री ऑनलाइन एजुकेशन, और सिर्फ एंट्रेंस एग्जाम या सिर्फ कोई एक या दो सब्जेक्ट्स के लिए नहीं, पूरा किंडरगार्टन से लेके ग्रेड ट्वेल्थ तक, इंग्लिश मीडियम में भी है, हिंदी मीडियम में भी है। और सोचो कितने सारे एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन हो रही है, आईआईटी हो गया, नीट हो गया, यूपीएससी हो गया, सीयूईटी हो गया, ओलंपियाड्स हो गए, जो नाइन टेंथ में ओलंपियाड्स देते हैं तो वो भी हो गए, एनटीएससी, एनटीएससी हो गए, आरआरबी के एग्जाम्स हो गई, बैंक एंड इंश्योरेंस की एग्जाम्स हो गई, एसएससी एग्जाम हो, एग्जाम्स हो गई, इन सब की प्रिपरेशन कराता है Magnet Brains चैनल, ठीक है। तो क्या करना है, जो भी तुम सिलेक्ट करना चाहते हो इनमें से, तो बस अपनी क्लास को सिलेक्ट करो। अगर यहाँ है तो उन उस पर्टिकुलर टॉपिक को सिलेक्ट करो, सब्जेक्ट सिलेक्ट करो और लेक्चर सुनना शुरू करो। और अगर बात करूँ मैं ट्वेल्थ की, तो ट्वेल्थ को सिलेक्ट करो, फिर अपना सब्जेक्ट सिलेक्ट करो, बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं तो उनमें सिलेक्ट करो, और उसके बाद क्या करोगे, बस चैप्टर को क्लिक करोगे और सुनते चलोगे। और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। मिलते हैं हम अगली क्लास में, तब तक बने रहना है, पढ़ते रहना है मेरे साथ और Magnet Brains के साथ।